Welcome back दोस्तों। तो आज हम एक ऐसी चीज के बारे में बात करेंगे जिसने आपको परेशान करके रखा हुआ है। आप लोग बुक वन करते हैं, क्या बुक वन? भाई ग्रेड इलेवन की book one, book one of physics भूल गए क्या? वही मैकेनिक्स, वही आरबीडी और वही वर्क बाय एनर्जी, ठीक। तो बुक वन आप करते हैं, आपको लगता है भाई कितना ज्यादा बुक वन कितना ट्रिकी है। उसके बाद आपको बोला जाता है कि घबराइए मत, सबसे डिफिकल्ट पार्ट आपका physics का खत्म हो चुका है और आता है बुक टू। और बुक टू में जैसे ही आप जो है चालू करते हैं ये वाला चैप्टर, कौन सा chapter? Mechanicalpropertiesofsolids भाई, तो आपको लगता है बाहर आ गई है, सब कुछ इतना मस्त चल रहा है। और फिर अंत होते होते एक ऐसी चीज आपको बता दी जाती है जिससे आपको बुक वन ऑफ physics की याद आ जाती है। तो मैं दोस्तों यहां पर आपके लिए बुक टू जो है physics की ग्रेड इलेवन की वो सिंप्लीफाई करने के लिए आया हुआ हूं। तो सबसे पहले मैंने ये टॉपिक लिया है जो आपके सामने लिखा है, बिल्कुल सही पहचाना आपने दोस्तों। हम आज बात करेंगे energy stored in a solid due to the stress. Okay, stress strain तो आपने सुना ही होगा दोस्तों, स्ट्रेस तो आप बचपन से लेते आ रहे हैं, लेकिन यहां पर मैं बात कर रहा हूं solid. तो अगर एक solid है उसमें अगर आप स्ट्रेस लगाएंगे तो Strain तो होगा ही, ठीक। तो हम उसी के बारे में बात करेंगे और किस तरह से कितना एनर्जी स्टोर्ड होता है इसके बारे में जानेंगे। ऑलराइट, तो चलिए दोस्तों एक बड़ा ही सिंपल सा सिनेरियो ले लेते हैं, क्योंकि हमें तो चीजें सिंपल रखनी है। चलिए, ये रहा आपका एक रॉड, इस रॉड को आपने ले लिया और आपने दोस्तों यहां पर इसको फिक्स कर दिया। इस एंड से ये रॉड नहीं हिल सकता है। और आपने दोस्तों क्या किया, आपने आपने कुछ नहीं किया दोस्तों, आपने सिर्फ और सिर्फ यहां पे एक फोर्स लगा दिया है। यही तो अपन करेंगे। ये फोर्स लगाया हमने, क्या बोलते हैं हम फोर्स को? बोलते हैं एफ। अब मान लीजिए यूनिफॉर्म रॉड है, उसका लेंथ एल है और जो एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन है दोस्तों वो हमारा यूनिफॉर्म है थ्रू आउट। ऑलराइट, अब आप देखिए यहां पर होगा क्या। अब हमने पूरे चैप्टर में बार बार यही तो पढ़ा हुआ है दोस्तों कि जब भी हम लोग स्ट्रेस लगाएंगे, जो भी solid है उसमें थोड़ा बहुत स्ट्रेचिंग तो होगी ही। और अगर मान लीजिए इसमें स्ट्रेचिंग हो रही है तो रॉड का लेंथ थोड़ा सा बढ़ जाएगा, है कि नहीं? रॉड का लेंथ तो बढ़ गया।
उसके बाद ये रुक गया लेंथ बढ़ना। तो इसका मतलब क्या हुआ दोस्तों? इसका मतलब ये हुआ कि इसकी सिचुएशन एक स्प्रिंग की तरह है। तो जिस तरह से आप एक स्प्रिंग में फोर्स लगाते हैं और ये स्ट्रेच हो जाती है और इसके अंदर पोटेंशियल एनर्जी स्टोर हो जाती है दोस्तों, उसी तरह से तो उसके बारे में भी हम बात करेंगे। ऑलराइट, तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं और हम energy stored in this rod कैसे निकालेंगे इस बारे में बात करते हैं। ऑलराइट, अब आपके सामने दोस्तों दिया हुआ है फोर्स एफ, फोर्स एफ दिया हुआ है, रॉड दी हुई है, रॉड स्ट्रेच हो रही है। अब आपको निकालना है पोटेंशियल एनर्जी। तो दोस्तों आपके दिमाग में क्या आ रहा है भाई, फोर्स और एनर्जी कैसे मैं इक्वेट करूं, क्योंकि मेरे पास तो फोर्स एफ है यहां पर, उसके टर्म्स में ही मैं निकालने की कोशिश करूंगा। तो भाई मुझे ऐसा डायरेक्ट क्या बोलते हैं फोर्स और एनर्जी के बीच में रिलेशन तो समझ में नहीं आ रहा है। लेकिन हाँ दोस्तों रुकिए, हमारे पास एक रिलेशन है जिसमें वर्क डन और एनर्जी का कोरिलेशन है और वर्क डन हमारा फोर्स से निकलता है, है कि नहीं? तो दोस्तों ये इक्वेशन आप लोगों ने कितना बार लिखा होगा? अगर आपने ये इक्वेशन कम से कम पचास बार आपने नहीं लिखा है तो इसका मतलब दोस्तों आप समझ जाइए आपकी प्रिपरेशन उस लेवल पे नहीं है। तो सबसे पहले जाइए और भाई इसको पचास बार नहीं लिखना है, सवाल लगाने हैं पचास दोस्तों, जिसमें आप ये ऑटोमेटिकली लिखेंगे, सिर्फ ये इक्वेशन लिख के कुछ नहीं होगा, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। ये इक्वेशन हम यहां पर लगाएंगे और हम ट्राई करेंगे पोटेंशियल एनर्जी निकालने का। ऑलराइट, तो इसको थोड़ा सा एक्सपैंड कर लेते हैं। W is equal to U two minus U one plus K two minus K one. अब आप दोस्तों पहला पॉइंट आप मानिए कि जब रॉड अपनी ओरिजिनल स्टेट पे था, और दूसरा पॉइंट जब फाइनली रॉड स्ट्रेच हो जाता है और सब कुछ रुक जाता है। तो इन दोनों पॉइंट के बीच में हमें ये इक्वेशन और ये थ्योरम लगानी है। इस थ्योरम का नाम वर्क एनर्जी थ्योरम होता है दोस्तों। अब यहां पर आप देखेंगे कि इनिशियल काइनेटिक एनर्जी रॉड की जीरो है, भाई वो तो रेस्ट पे ही था और फाइनली भी रेस्ट पे आ गया, तो के टू भी जीरो है। और अब इनिशियली तो वो स्ट्रेच था ही नहीं, तो स्ट्रेचिंग के द्वारा जो एनर्जी आएगी, क्योंकि स्ट्रेचिंग है ही नहीं, तो इनिशियली स्ट्रेचिंग जीरो है। तो बहुत ही प्यारा सा रिलेशन आ जाता है दोस्तों। जो पोटेंशियल एनर्जी फाइनली स्टोर होगी वो work done by this force ही होगी।
ऑलराइट, अब यहां पर थोड़ी सी चीज ध्यान देने वाली है दोस्तों। यहां पर ये जो फोर्स F है, ये फोर्स F कांस्टेंट फोर्स नहीं है। तो यहां पर दोस्तों जैसा कि मैंने कहा, ये फोर्स कांस्टेंट नहीं है। जिस तरह से आपका जो स्प्रिंग फोर्स है जैसे जैसे स्ट्रेच होता जाएगा, आपका जो के एक्स फोर्स है, इस फोर्स को बैलेंस करने के लिए आपको यहाँ फोर्स लगाना पड़ेगा। उसी तरह से ये फोर्स भी वेरिएबल है। ऑलराइट, तो चलिए दोस्तों work done by this force निकालते हैं। और वेरिएबल फोर्स का जो वर्क डन है वो आपको तो याद होगा ही, हम लोग इस तरह से निकालते हैं, है कि नहीं? और अगर आपको लग रहा है कि ये आप पहली बार देख रहे हैं तो आप दोस्तों समझ जाइए कि आपको वर्क बाय एनर्जी चैप्टर अच्छे से करना है। चलिए अब यहां पर हम सॉलिड्स के बारे में बात कर रहे हैं, तो मान लीजिए यंग्स मॉडुलस इस solid का Y है, और यंग्स मॉडुलस जो है क्या होगा, F by A divided by, मान लीजिए किसी एक मोमेंट पे रॉड की जो स्ट्रेचिंग है वो X है, तो X बाई L, तो यही होगा ना दोस्तों। तो यहां से आपका जो वैल्यू ऑफ F है वो आ जाएगा Y A L। एक मिनट दोस्तों, मैंने यहां पर थोड़ा सा गलती कर दी है। F हो जाएगा Y A by L into X। ये आपका हो गया फोर्स। इस फोर्स को दोस्तों मुझे यहां डालना है, तो मैं ट्राई करूंगा कि सारा का सारा जो चीज है इसी पेज में आ जाए। तो work done by the force हो जाएगा दोस्तों integral of Y A by L X into D X. X जो है ऑलरेडी मैंने मान लिया है कि rod X amount already strained है, उस मोमेंट पे जो फोर्स है वो निकाल लिया, और फर्दर Strain जो होगा उसके लिए मैंने इस फोर्स को कांस्टेंट माना हुआ है। तो इस तरह से मैंने वर्क डन निकालने की कोशिश की है दोस्तों। और x जाएगा जीरो टू डेल्टा एल, तो मेरा work done by the force आ जाएगा दोस्तों Y A by L X square by two, zero to delta L होगा दोस्तों। और ये work done by F is the potential energy, तो मैं यहां पे लिख देता हूं जो पोटेंशियल एनर्जी आएगी दोस्तों वो होगी हाफ। ध्यान से आप देखेगा यहां पर अब y into delta L by L into delta L by L.
multiplied by A into L. आप यहाँ पर थोड़ा सा मैंने एक स्टेप स्किप कर दिया है, आप बस यहाँ डेल्टा एल डाल लीजिए, delta L square by two होगा, और यहाँ पर मैंने मल्टीप्लाई एंड डिवाइडेड बाई एल कर दिया है, तो इस तरह से रीअरेंज हो जाता है। अब आप देखेंगे ये क्या आता है, half Young's modulus into strain into strain into volume. अब यंग्स मॉडुलस इंटू Strain क्या होता है दोस्तों? स्ट्रेस होता है, है कि नहीं? आप देखेंगे कि potential energy per unit volume आपका आएगा हाफ स्ट्रेस इंटू Strain. तो इस तरह से दोस्तों हम लोगों ने एनर्जी डेंसिटी जो निकाली है वो स्ट्रेस और Strain के टर्म्स में निकाली है। और एक और बात मैं बोल देता हूं यहां पर कि हमने ये फॉर्मूला निकाला तो सिर्फ रॉड के केस के लिए है, लेकिन क्योंकि ये energy per unit volume rod के डायमेंशन पे डिपेंड नहीं कर रहा है दोस्तों, तो ये फॉर्मूला आप कहीं पर भी यूज कर सकते हैं एट एनी लोकेशन। अगर किसी भी solid में स्ट्रेस सिग्मा है और Strain इप्सिलॉन है, तो एनर्जी पर यूनिट वॉल्यूम उस लोकेशन पे हाफ सिग्मा इंटू इप्सिलॉन होगा। ऑलराइट दोस्तों, सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। आप लोगों के लिए मैं ऐसे ही ढेर सारे वीडियो लेके आता रहूंगा, और कुछ भी अगर आपको लगता है कोई कॉन्सेप्ट मैं आपको इसी तरह और भी तरीके से बताऊं, तो आप उस कॉन्सेप्ट के बारे में बस आप कमेंट में लिख दीजिए, मैं उसका एक वीडियो बना के फटाफट आपके लिए ले आऊंगा। ठीक दोस्तों, तो this is Dheeraj signing off, bye bye.